श्री रामचरित मानस, प्रथम सोपान, बालकांध, सोठा एक से पांच तक, हिंदी अनुवाद, सोठा एक, जिन्हे स्मरन करने से सब कार्य सिध्ध होते हैं, जो गणों के स्वामी और सुंदर हाथी के मुखवाले हैं, वे ही बुध्धी के राशी और शुब गुनों के धा श्री गनेश जी मुझ पर क्रिपा करें, सोठा दो, जिनकी क्रिपा से गुंगा बहुत सुंदर बोलने वाला हो जाता है, और लंगरालूला दुर्गम पहार पर चड़ जाता है, वे कलियूग के सब पापों को जला डालने वाले दयालू, भगवान, मुझ पर द्रवित हो दया करें, सोठा ती, जो नील कमल के समान श्यामवर्न है, पूर्ण खिले हुए लाल कमल के समान जिनके नेतर है, और जो सदाक्षीर सागर पर शयन करते हैं, वे भगवान, नारायन, मेरे हृदय में निवास करें, सोठा चार, जिनका कुंद के पुष्प और चंद्रमा के समान, गौर, शरीर है, जो पार्वती जी के प्रियतम और दया के धाम है, और जिनका दीनों पर सने है, वे कामदेव का मर्दन करने वाले, शंकर जी, मुझ पर कृपा करें, सोठा पांच, मैं उन गुरु महाराज के चरन कमल की वंधना करता हूँ, जो कृपा के समुद्र और नर रूप में श्री हरी ही है, और जिनके वचन महामोह रूपी घने अंधकार का नाश करने के लिए सूरे किरनों के समुध है,